सब बालक हाठ छोड रहे हैं पिस्टल responsibilities मांजा यह सब बालक हाठ छोड रहे हैं यह पिस्टल माफी मांख रहे हैं रग दे तेरी भाजरा कड़ी है मानझा मत मारे किसी के गोली फे दिनां तेरह ग्यारा को खिजर पुर गाहों है ठिना कान खानथुर सेत्र में वहाँ पर एक सगे छोटे भाई के द्वारा अपने बड़े भाई और भावी दोनों को गोली मारी गई और उन लेकनी यह है कि दोनों की पत्निया सगी बहने हैं अभियुक्त की और जिसे गोली मारी गई मोहित नाम है बड़े भाई का और अभ्युक्त का नाम मूलचंद है दोनों सगे भाई हैं दोनों की पत्निया भी सगी बहने हैं मूलचंद जो अभ्युक्त है इसकी उम्र लगभग 25 साल है और ब्यक्त को इसके बड़े भाई जिसे गोली लगी उसकी उम्र लगभग 30 वर्स है बिवाद यह था कि जब इन दोनों की पिता जोली राम सर्मा की मृत्व हो गई तो नौकरी करते थे उनका जितना भी बिमायाद का पैसा था जीपियफाद का पैसा था वो सारा पैसा बड़े भाई मोहित ने अपने नाम करा लिया था और 36 विगे जमीन इनके पास है जिसमें इनके तीन भाई हैं चोथा भाई मंद बुद्धी है तो उस आधार पे तीनों भाईयों को बारा बारा बीगे जमीन मिलनी चाहिए थी लेकिन बड़ा भाई चोटे भाई का जो मंद बुद्धी है उसका भी हिस्सा और इस अभियूप्त का भी हिस्सा अपने कबजे में पहले से लेके खेती कर रहा था दे नहीं रहा था बस इसी कुछ माहौल की बीच में एगटना हुई है पिलहाल अभियूप्त गिरफतार ह हो गया है असलाह जिससे फाइरिंग की गई थी वह बरामद है साथी जो पीडित हैं जिन्हें फाइरिंग की चोट आई थी उनका हिलाज चल रहा है और खत्री की बाहर अपत्त बताई आ रहे हैं तेり भावी के गोली लगई ये मांचा मत मारे किसी के गोली